A2b2 study की यूट्यूब चैनल पर मैं रंजीत केसरी आप सभी का एक बार फिर से हार्दिक स्वागत करता हूँ। दोस्तों 2023 की पॉलिटेक्निक की प्रवेश परीक्षा में डायरेक्ट एडमिशन को बोर्ड ने पूरी तरह से रोक दिया था और 2024 की पॉलिटेक्निक की प्रवेश परीक्षा में डायरेक्ट एडमिशन तो पहले से ही रोक दिया गया है। इसके साथ साथ अगर आप प्रवेश परीक्षा में शून्य अंक लाते हैं फिर भी आपको पॉलिटेक्निक के किसी भी गवर्नमेंट, प्राइवेट या फिर एडेड कॉलेज में एडमिशन नहीं मिल पाएगा। 2024 में अगर आप पॉलिटेक्निक करने की सोच भी रहे हैं तो आपको Jeecup के द्वारा आयोजित की जाने वाली पॉलिटेक्निक की इंट्रेंस एग्जाम को देना अनिवार्य हो जाता है। अगर आप पॉलिटेक्निक का इंट्रेंस एग्जाम नहीं देते हैं तो आप पॉलिटेक्निक किसी भी प्राइवेट कॉलेज से भी नहीं कर पाएंगे। यहाँ पर ऑफिशियली नोटिस जारी कर दिया गया है बीटीयूपी बोर्ड के द्वारा, जो कि आपकी परीक्षा कराती है, सेमेस्टर के एग्जामिनेशन कराते हैं। हालांकि अभी Jeecup की ऑफिशियल वेबसाइट पर आपको ये देखने को नहीं मिलेगा। देखिए, यहाँ पर प्रदेश भर की पॉलिटेक्निक में अब सिर्फ प्रवेश परीक्षा में शामिल होने से ही आपको दाखिला नहीं मिलेगा। पहले अगर आप केवल पॉलिटेक्निक का एंट्रेंस एग्जाम दे देते थे तो आपको एडमिशन मिल जाता था। इसके अलावा अगर आप एग्जाम नहीं भी देते एंट्रेंस एग्जाम तो किसी न किसी प्राइवेट कॉलेज में आपको डायरेक्ट एडमिशन मिल जाता था। लेकिन ये दोनों प्रक्रियाओं को पूरी तरह से रोक दिया गया है। प्राविधिक शिक्षा परिषद ने अपने नियमों में बदलाव करते हुए ये तय किया है कि पॉलिटेक्निक प्रवेश परीक्षा में शून्य अंक पाने वाले को दाखिला नहीं मिलेगा। प्रदेश में राजकीय, अनुदानित यानी एडेड कॉलेज और प्राइवेट कॉलेज जितने भी कॉलेज हैं, लगभग चौदह सौ पॉलिटेक्निक कॉलेज हैं, जिसमें से कि दो लाख अट्ठाईस हज़ार सीटों पर प्रवेश जो है लिया जाएगा। 2024 में कुल दो लाख अट्ठाईस हज़ार सीटों के लिए इस बार छात्रों ने आवेदन किया है। इतने सीटों के लिए आपको फॉर्म भरना है। अभी तक प्रवेश परीक्षा में शामिल होने वाले प्रत्येक अभ्यर्थियों को प्रवेश मिल जाता था, यानी अगर आपने एंट्रेंस एग्जाम दिया है तो एडमिशन तो आपका बिल्कुल कंफर्म है। लेकिन नए सत्र 2024-25 में जो पॉलिटेक्निक की एंट्रेंस एग्जाम होने वाली है, इस प्रवेश प्रक्रिया में बदलाव करते हुए पॉलिटेक्निक शिक्षा में सुधार के लिए एक कदम उठाया गया है, जिसके अंतर्गत यदि कोई छात्र प्रवेश प्रक्रिया में शामिल होता है तो उसे शून्य अंक अगर मिलते हैं, हालांकि जहां तक मुझे अनुमान है कि कोई भी छात्र इतना तो कमज़ोर नहीं होगा जिसका कि शून्य अंक आ जाए, क्योंकि 2024 की जो एंट्रेंस एग्जाम हो रही है इसमें किसी भी प्रकार का माइनस मार्किंग नहीं है, तो आपका जीरो अंक आने का तो सवाल ही नहीं आता। अगर आप 100 क्वेश्चन को अटेम्प्ट करते हैं तो आपका उसमें से 4 नंबर तो आ ही जाएगा, यानी शून्य तो नहीं आएगा। ठीक है, वह छात्र प्रवेश के पात्र नहीं होगा। इस संबंध में प्राविधिक शिक्षा परिषद के मुख्य सचिव एम देवराज ने आदेश जारी कर दिया है। देखिए, आपको बता दें आपके पॉलिटेक्निक के एंट्रेंस एग्जाम का पैटर्न क्या होने वाला है। प्रवेश परीक्षा में कुल 100 प्रश्न आपसे पूछे जाएंगे। हर एक प्रश्न के लिए 4 अंक निर्धारित होंगे, यानी अगर आप 100 क्वेश्चन सही करते हैं तो आपको 400 अंकों का टोटल आपका पेपर होगा। ठीक है, और इसमें कोई भी माइनस मार्किंग नहीं होगी। नए सत्र की प्रवेश परीक्षा 8 जनवरी से शुरू होगी, यानी 8 जनवरी यानी कल से आप ऑनलाइन फॉर्म को भर पाएंगे, आवेदन कर पाएंगे। 29 फरवरी तक आपके आवेदन जो है लिए जाएंगे। 29 फरवरी तक आप ऑनलाइन फॉर्म को भर पाएंगे। आवेदन के लिए तिरपन दिनों का समय दिया जा रहा है, हालांकि इसका डेट आगे भी एक्सटेंड होने के चांसेस हैं। जिसके बाद प्रदेश के सभी शहरों में प्रवेश परीक्षा आयोजित की जाएगी, अलग-अलग सेंटर बनाए जाएंगे। प्रवेश परीक्षा प्रश्न में कुल 100 सवाल बहुविकल्पी यानी ऑब्जेक्टिव टाइप प्रश्न आपसे पूछे जाएंगे। प्रवेश परीक्षा निगेटिव मार्किंग नहीं होगी, ये बहुत ही खास बात है आप सभी के लिए। प्रत्येक सही जवाब के 4 अंक मिलेंगे। प्रवेश परीक्षा की तिथि जारी होना अभी शेष है। आपको बता दें कि आपके एग्जामिनेशन जो है इसकी डेट घोषित कर दी गई थी, लेकिन क्योंकि इसके एग्जामिनेशन फॉर्म आने में थोड़ी सी देरी हुई, 1 जनवरी को आपका ऑनलाइन फॉर्म आने वाला था, लेकिन इसमें थोड़ी सी देरी हुई और 8 जनवरी को आपका फॉर्म आ रहा है, इसलिए एग्ज़ाम का जो डेट है वो भी आपका चेंज हो गया है और जल्द ही इसका जो ऑफिशियल डेट है वो आपको देखने को मिल जाएगा। प्रवेश परीक्षा की तिथि जारी होना भी शेष है। ऑनलाइन आवेदन में अनुसूचित जनजाति और अनुसूचित जाति के छात्रों को 200 रुपये आवेदन शुल्क देने होंगे। वहीं जनरल कैटेगरी के और अन्य जो पिछड़ा वर्ग के जो स्टूडेंट होंगे उनको आवेदन के लिए 300 रुपये ऑनलाइन फॉर्म भरने के लिए पेड करना होगा। इसके साथ साथ आपको बता दें कि आपकी जो काउंसलिंग प्रक्रिया होगी, जी आपने बिल्कुल साफ कर दिया है, इस बार जो काउंसलिंग होगी वो कुल 4 चरण में आपकी काउंसलिंग प्रक्रिया कराई जाएगी। पहला जो 3 चरण की काउंसलिंग होगी वो उत्तर प्रदेश के बच्चों के लिए केवल होगी, जिसमें कि केवल उत्तर प्रदेश के बच्चे ही काउंसलिंग में भाग ले पाएंगे। जो आखिरी फोर्थ राउंड की काउंसलिंग होगी इसमें यूपी के साथ साथ अदर स्टेट के जो बच्चे होंगे वो भी इस काउंसलिंग में भाग ले पाएंगे। दोस्तों साफ तौर पे आपको बता दें कि अगर आप पॉलिटेक्निक में एंट्रेंस एग्जाम में एडमिशन लेना चाहते हैं, अगर आप 2024 में पॉलिटेक्निक करना चाहते हैं तो आपको एंट्रेंस एग्ज़ाम अवश्य रूप से देना ही होगा, यानी आपको एग्ज़ाम में बैठना ही होगा, आपको फॉर्म भरना ही भरना होगा, नहीं तो आप किसी भी ऑप्शन में किसी भी कंडीशन में आप पॉलिटेक्निक में एडमिशन नहीं ले पाएंगे, चाहे वो प्राइवेट कॉलेज हो, चाहे वो गवर्नमेंट कॉलेज हो, चाहे वो एडेड कॉलेज हो। तो उम्मीद है कि आपको ये पूरी अपडेट अच्छे से समझ में आ गई होगी। इसके अलावा कोई भी डाउट है तो आप हमें कमेंट करके पूछ सकते हैं। और ऐसे ही इन्फॉर्मेटिव वीडियो के लिए पॉलिटेक्निक एंट्रेंस एग्जाम की हर पल पल की सही और सटीक अपडेट के लिए अगर चैनल पर पहली बार वीडियो को देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को अवश्य रूप से प्रेस कर लें, जिससे कि जैसे ही पॉलिटेक्निक का एंट्रेंस एग्जाम का ऑनलाइन फॉर्म आ जाता है, फॉर्म को कैसे भरना है, उसमें डिटेल्स क्या डालनी है, सभी चीज़ों की डिटेल वीडियो आपको चैनल पर सबसे पहले दी जाएगी और इसका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले भी दे दिया जाएगा। Thank you.